गुनाह है। ਪਿੰਡ ਦਾ ਚੌਧਰੀ ही रहेगा। As a chairman PCB लगा दिया। एक फाइक बच्चा है, career comes to an end. तरक्याती काम धड़ाधड़ जारी है वहाँ पे, टेक्निकल मसाइल हैं। अस्सलाम मैं हूँ Raza Hashmi और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। बात करेंगे आज पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की टेस्ट सीरीज़ जो आ रही है, उसमें पाकिस्तान का स्क्वाड announce हो गया। पाकिस्तान बहुत बुरे तरीके से इंग्लैंड से हारा है, तीन सिफर की मात हुई है पाकिस्तान को। पाकिस्तान क्लीन स्वीप हो गया, वाइट वॉश हो गया है। लेकिन एक ट्रेंड जो चल रहा है पाकिस्तान में, शाहीन आफरीदी की जानिब से ट्रेंड स्टार्ट किया गया और इसके साथ साथ बाकी प्लेयर्स ने भी इसको बैक किया। वो ट्रेंड है कि जी हमारा कप्तान है Babar Azam. Babar Azam की परफॉर्मेंस चाहे जो भी रहे एज अ कैप्टन, लेकिन वो हमारा कप्तान है, हमें उसे बैक करना होगा। ये कहा जा रहा है हमारे कुछ प्लेयर्स की जानिब से। भाई ये वही बात है कि जो मर्ज़ी हो जाए, ਪਿੰਡ ਦਾ ਚੌਧਰੀ ਪਿੰਡ ਦਾ ਚੌਧਰੀ ही रहेगा, इस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ होने वाला नहीं है। तो भाई पाकिस्तान की टीम को उन्होंने मोहल्ले की टीम बना कर रखा हुआ है, गली नंबर दो की टीम बना लिया है। ऐसे लगता है कि मक्का कॉलोनी के रेलवे स्टेशन के करीब कहीं मैच हो रहा है जिसकी captaincy Babar Azam कर रहे हैं। Babar Azam सिर्फ उन्हीं लोगों को खिलाएंगे जो गुलबर्ग में उनके साथ खेलते हैं या मॉडल टाउन ग्रीन्स में खेलते हैं या आ, किसी और जगह पे जिम खाना में उनके साथ खेलते हैं। लेकिन PCB में जो चेंजेस हुई हैं उनको बहुत खुश आइंद भी करार दिया जा रहा है। बहुत से लोग तनकीद भी कर रहे हैं कि Ramiz raja को काट दिया जा रहा है, Ramiz raja के ख़िलाफ़ lobbying हो रही है, Ramiz raja को निकाला जा रहा है और Najam Sethi को उनकी जगह लेकर आया जा रहा है। Najam Sethi के यहाँ बहुत सी चीज़ें जाती हैं, उनके आ, सर बहुत सी चीज़ों का सेहरा जाता है जो इंटरनेशनल क्रिकेट को पाकिस्तान में लेकर आए थे। उसके साथ साथ जो PSL की धूम पाकिस्तान में मची है वो तमाम तर क्रेडिट Najam Sethi को ही जाता है। जहाँ तक बात है काटने की, तो भाई Ramiz raja कौन सा अपने काबिलियत के बलबूते पर आए थे, कमेंटेटर ही थे या फिर यूट्यूब का चैनल चलाया करते थे और वो भी इमरान खान के कहने पे ही लाए गए। और वसीम खान जो कि उस वक्त बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को अच्छा ही लेकर जा रहे थे, उनको काट कर बग़ैर किसी इलेक्शन के या बग़ैर किसी चीज़ के सिर्फ सिलेक्शन की गई और Ramiz raja को as a chairman PCB लगा दिया गया। Chairman PCB लगाने के बाद चूंकि वो बहुत ज़्यादा वोकल थे, बहुत ज़्यादा लाइमलाइट का उनको पहले ही आइडिया था, कम्युनिकेशन स्किल्स भी उनकी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थी, तो वो एक ख़बरों की ज़ीनत बनते रहे। उन्होंने इंग्लैंड के ख़िलाफ़ बहुत सारी बातें की, ख़िलाफ़ तो मैं नहीं कहूँगा, न्यूजीलैंड जब पाकिस्तान नहीं आया था तो उस पर उनका एक बहुत हार्ड स्टांस था। इसी तरीके से BCCI के साथ भी उन्होंने अभी टक्कर लेकर रखी हुई है कि अगर चैम्पियंस ट्रॉफी में आ, India की टीम पाकिस्तान नहीं आएगी तो पाकिस्तान की टीम भी फाइनल्स में वहाँ पर India नहीं जाएगी। ये कुछ चीज़ें उनके लिए थी। लेकिन on the other hand अगर हम Najam Sethi को देखें तो उनके यहाँ बहुत सारे क्रेडिट्स जाते हैं उनको, जैसे मैंने पहले बताया PSL जाता है और वो भी काफ़ी अच्छे वोकल आदमी हैं, कम्युनिकेशन स्किल्स में वो भी मार नहीं खाते। तो यहाँ पे Ramiz raja का और Najam Sethi का कंपैरिजन कोई बहुत ज़्यादा डिफर नहीं करता। So Najam Sethi is also a good choice, in fact a very good choice for Pakistan, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे काम कर रखे हैं। लेकिन अगर हम बात करें Najam Sethi के वापस आने से, तो हमें कुछ ऐसे नाम नज़र आते हैं कि जो Najam Sethi के साथ साथ पाकिस्तान क्रिकेट टीम में कम बैक कर सकते हैं। दो ऐसे नाम जो बहुत ज़्यादा सर फहरिस्त आते हैं, एक तो सरफराज, जिसको Najam Sethi अपना बच्चा कहा करते थे और कहते थे कि ये बड़ा ओबीडियंट और बड़ा लाइक फाइक बच्चा है, कभी भी इसके बारे में कोई वो बात नहीं करते थे और वो उसको बहुत पसंद करते थे। दूसरा बड़ा नाम है Mohammad Amir. Although T ten league में उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही, लेकिन Najam Sethi के बड़े करीबी जाने जाते हैं और ये माना जाता है कि Najam Sethi उनको बड़ा बैक करते रहे हैं। जो उनका केस हुआ था उस पर भी Najam Sethi ने उनको बहुत ज़्यादा बैक किया। बहुत में यही आ रहा है कि मोहम्मद आमिर टीम में वापस आएंगे। सरफराज टेस्ट स्क्वाड में तो शामिल किए गए हैं, लेकिन अभी भी वाइस कैप्टन रिजवान ही है। रिजवान को पता नहीं इन्होंने क्या लेना है। पाकिस्तान का भी वो हिसाब है कि पाकिस्तान को कोई एक मिस्टीरियस चीज़ मिल जाए, जैसे अभी कहा जा रहा है अबरार अली को कि वो मिस्टीरियस बॉलर है, तो जब तक मिस्टीरियस मिस्त्री ना बन जाए उसको इतनी बॉलिंग करवाओ, इतनी बॉलिंग करवाओ, जैसे सईद अजमल को करवा करवा के दूसरा इन्होंने माइकल हस्सी से चार छक्के पड़वा दिए थे। इसी तरीके से अब ये अब अबरार को भी यूज़ कर रहे हैं और इसको इतना खिलाएंगे, इतना खिलाएंगे कि इसकी मिस्ट्री सारे मिस्त्री में कन्वर्ट हो जाएगी। हसन अली की वापसी हुई है टीम के अंदर और इसके साथ साथ कामरान गुलाम की वापसी हुई है, क्योंकि अजहर अली को निकाल दिया गया है, अ, मेरा मतलब कि रिटायरमेंट ले ली है, सॉरी, बड़े प्लेयर हैं, मैं उनके बारे में कुछ नहीं कह सकता कह सकता। ऑल्दो वो ज़ीरो पर आउट हो गए अपने आखिरी मैच में और हमेशा की तरह जिस तरीके से पाकिस्तानी प्लेयर्स के साथ होता है उनको कोई भी अच्छी तरीके से फेयरवेल नहीं दी गई, बस वो एक आम से प्लेयर की तरह बाहर चले गए और his career comes to an end. Azhar Ali की जगह कामरान गुलाम को लेकर आया गया है। कामरान गुलाम ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी पाकिस्तान कप में, इसलिए उनको कम बैक करवाया गया है। अगर पाकिस्तान कप की बात की जाए तो बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जिसके अंदर मीर हमज़ा एक बहुत ज़्यादा टैलेंटेड प्लेयर नज़र आते हैं, लेकिन उनको वापस नहीं लेकर आया जा रहा और उसकी जगह खूबसूरत बालों वाले एक मॉडल लड़के वसीम जूनियर को खिलाया जा रहा है, जिनकी टेस्ट परफॉर्मेंसेज ही तकरीबन कोई बीस विकेट्स भी नहीं है। लेकिन एनीवेज वो एक खूबसूरत आदमी है, Babar Azam की लॉबी का हिस्सा है और Babar Azam को हर वक्त कैप्टन कैप्टन कहकर बुलाते हैं, इसलिए उनको टीम से नहीं निकाला जा सकता। सो इस पर तो कोई बात ही नहीं है, क्योंकि Babar Azam के ख़िलाफ़ बात करना ऐसे ही है कि आपने इमरान खान के ख़िलाफ़ बात कर दी और फिर वो एक ब्रिगेड है जो आपके ख़िलाफ़ खड़ी हो जाएगी, क्योंकि उनके ख़िलाफ़ बात करना गुनाह है। अगर बात की जाए स्केड्यूल के हवाले से न्यूजीलैंड और पाकिस्तान की, तो तीन ओडीआई और दो टेस्ट पाकिस्तान ने खेलने हैं। छब्बीस दिसंबर को पहला टेस्ट पाकिस्तान खेलेगा न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ कराची में और दूसरा टेस्ट होगा थर्ड जनवरी से टिल सेवन्थ ऑफ जनवरी मुल्तान में। इसी तरीके से अगर हम बात करें टेस्ट ओडीआईज़ की, तो एक ओडीआई जो पहला है वो टेंथ जनवरी को होगा कराची में, फिर सेकंड ओडीआई भी कराची के अंदर ही खेला जा रहा है और इसके साथ तीसरा ओडीआई जो है वो भी कराची में है। एक तरफ हम ये कह रहे हैं कि कराची में ऑडियंस नहीं आती कराची के, क्योंकि कराची वालों का कहना यह है कि अगर हम मैच देखेंगे तो फिर पाकिस्तान कौन चलाएगा। ये बड़ा एक मशहूर जुमला है कराची का कि वो कहते हैं कि हमें पाकिस्तान चलाना है, मैच ये मुल्तान कराची पिंडी वाले लोग देखें।
दूसरी तरफ कराची के लोगों का ये भी कहना है कि यार मैच हमें देखने के लिए अजियत में बुला लिया जाता है, पूरे कराची को खुदवा दिया गया है। बाकी कराची के जो सराउंडिंग के एरियाज़ हैं उनको वहाँ पे काम चल रहा है, तरक्याती काम धड़ाधड़ जारी है वहाँ पे। तो इसके साथ साथ वो क्या करेंगे, अब मैच देखने आने के लिए उनको इतनी ज़्यादा कश्त करनी पड़ती है, जबकि लाहौर के काफ़ी हद तक मामलात बेहतर होते हैं। लाहौर के अंदर आपको एक अच्छा इन्वायरमेंट मिलता है, आपको पंजाब यूनिवर्सिटी में गाड़ियाँ पार्क करें, वहाँ से आपको जो बस है वो लेकर जाती है स्टेडियम में, स्टेडियम के इंक्लोजर के सामने उतारती है और आप आगे चले जाते हैं। तो लाहौर के निज़ाम काफ़ी बेहतर है, जबकि कराची में सुनने में आता है कि आपको दो दो किलोमीटर पैदल चलना पड़ता है। तो ये चीज़ें जब तक ख़त्म नहीं होंगी तो भाई ऑडियंस क्यों आएगी। और उसके बाद जैसे आपने देखा होगा स्टेडियम के अंदर शादी की कुर्सियों पर बैठा के तो आपको मैच दिखाया जा रहा है, तो शादी की कुर्सी पर तो वैसे नहीं बैठा जाता इंसान से, आप मैच के लिए आठ घंटे बैठाएंगे, वो भी टेस्ट मैच गर्मी में। कराची में तो अभी भी गर्मी चल रही है, लाहौर में तो चलें फिर भी सर्दी आ गई, मज़ा आता है मैच देखने का। और अगर स्क्वाड की बात की जाए पाकिस्तान की तो Babar Azam कैप्टन, छोटा भाई वाइस कैप्टन मोहम्मद रिजवान, उसके साथ साथ अब्दुल्ला शफीक हैं, अबरार अहमद, हसन अली वापस आए हैं टीम के अंदर, इमामुल हक हैं, कामरान ग़ुलाम अज़हर अली की जगह खेल रहे हैं, मोहम्मद नवाज़, मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद वसीम जूनियर, नसीम शाह, नौमान अली, सरफराज भाई, सैफ़ी भाई, सैफ़ी भाई क्या है कि जो रिजवान बात करता था ना वो वो भाई भी खेल रहे हैं, खेल नहीं रहे, खेलेंगे तो कभी भी नहीं, जब तक Babar Azam है तब तक सैफ़ी भाई नहीं खेल सकते। इसके साथ सलमान अली आगा, सऊद शकील, शान मसूद और जाहिद महमूद टीम में शामिल हुए हैं। एक नाम हमें अभी भी बहुत ज़्यादा हॉन्ट कर रहा है जो टीम के अंदर होना चाहिए और नहीं है, वो हम बार बार बात करते हैं फवाद आलम की। हर शख्स ही बात करता है फवाद आलम की, हर शख्स को उसकी टेक्निक अच्छी लग रही है, हर शख्स को उसके अंदर इंप्रूवमेंट नज़र आ रही है। अगर इंप्रूवमेंट नहीं नज़र आ रही तो वो Babar Azam को नज़र नहीं आ रही। कल भी उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यही कहा कि उसके कुछ टेक्निकल मसाइल हैं। अब टेक्निकल मसाइल Babar Azam ज़्यादा बेहतर जानते हैं क्योंकि वो ज़्यादा क्रिकेट खेले हुए हैं, हम तो सिर्फ एक बात ही कर सकते हैं। So this is all from today's podcast. ये सिलसिला चलता रहेगा और कुछ ना कुछ नई चीज़ें हम आपके पास लेकर आते रहा करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे इजाज़त दीजिए Raza Hashmi को। अल्लाह हाफ़िज़।